खासित बतन बताये तो यह लगन में हमारी जो साधिया होती है उसमें ज्यादा तर पहने जाते हैं और इसको संभलना भी बहुत आसान नहीं है उसको मलमल के कपड़े में रखो और हर 15 दिन उसको खोलो उसको थोड़ी सी ध्वलकी सी दूप दो और इसकी जो प्राइसे वह धाई-लाग की प्राइस है अमको बारा महिने में में इसकी माटीरियल का कोश्ट नहीं हमारी इसमें मजूरी यह पूरा हम जो काम करते हैं पूरी नोगों की 是這樣 यह जो हमारा काम है यह वंच्परमप्रागत है हमारे बाप दादे से सुरू में करते हुए है और पहले जो हम काम करते थी और रबारी और आहिर लोगों के लिए करते थी हम उसको कपड़ा बना कि देती और वो हमको उसके बदे में अनाज दूद फल या सब्जी देती अभी कि हमारा और जन्रल मार्केट हो गया है पहले हम गेटे बक्रे की उन से करते थी अब कोटन में भी कर रहे हैं सिल्क में भी कर रहे हैं और हमने 2011 में एक साड़ी बनाई थी जिसका हमको नेशनल आवार्ड भी मिलाए हमारे राष्टपदी प्रणाव जी मुकर जी के हाथों स अर शाड़ी बनाने में हमको दो दो जटन को बारा मैने से ज्यादा समय लगाए और इसमें चीन आङे हुए कोटन है सिल्क और रेसम है वाना है और सिल्क का जो है वो ताना है और रेसम की पूरी डिजैन है और इसमें बाइस से ज्यादा कलर लगे हुए और हमारे पूरी फैमेली मिलके यह काम करता है और हमारे घर में साथ नेशनल लेवोडी है एक संद कभीर भी है करते है और हमारे पूरी चारे देया और भी चाहले ने वेड़ी है करता है अब्सक्राए है कर दो है यह करता है और हमारे एक संद करना है मोईड़ी है